सुन्देवालों के खित्मत में आदाब अर्ज हो एकमेई का प्रोग्राम और वही से तो आज आज बीफे है जी हाँ बीफे 18 मार्ट कहिए बिलिष्टर फान अंदरवाइस पास फकांसी के सिलसले में फैसला लिया है पास फकांसी एज अपरेल को शुरू होगा और 11 अपरेल तक या रिफकांसी दहेगा एज अपरेल से लेकर के 11 अपरेल स्कूल 12 अपरेल को फिर शुरू हो जाएगा कुफित देखन टीट के सिलसले से स्कूल के बच्चों ने बहुत दिनों तक घड़ी पे था अब स्कूल का शुरूआत हो चुका है कुफित देखन टीट प्रोकोल दिवारा स्कूल में बच्चों को लेस्ट दी जाती है इसी वजह से पास फकांसी अब जैसे की छे हपता पहले था अब उसे नहीं है एक अपरेल पहला अपरेल को शुरू होगा एलफ अपरेल तक रहेगा जिस होल साल वेर अप त्वालफ अपरेल स्टार्टन याद खना लरकन मिनिस्टर फान दर फिनांसियन और रखेरिंग कांवियो होदर से बात चीत की है विसल कोर्श के बारे में विसल कोर्श के बारे में विसल कोर्श फिर्टी देगन त्वेंटग एन एस एरदी सेस्टी जैर्टग वहीं से प्रेशिदेंट चंद्री के पर साथ संतोखी एंड मिनिस्टर आर्मान अच्छेवर शेंट फाफिनांसियन ये लो फरेने के फंकाबियो होदर से बात चिती है उन्हों को समझाया है कि देश के समशिया है और सब लोग को मिलकर के इस समशिया को हल करना चाहिए मतलब की वादा दिया है ये लोग दे काम भी होदिस लोग दे कि ये लोग ने पूरा तरीका से काम करेगा ताकि ये विसल कूर्स फेर्टीन एकरन त्वेंटेक ये सैस्तीन जार्टेक तक रहे और रखेरिंग भी आशा रखता है कि ये अस्प्राट जो काम ये होदिस से बाचित हुआ है ये इसे वादा दिया ही लोग ने तो ये लोग जरूर पूशिस बहुत तरीका के मजब भी करेगा ताकि ये मामला अब सुधर जाए सुधर्णा के लिए रखेरिंग ने बाचित की है इनों से काम ये होदिस से तो भाई जे बाचित हुआ है वेसल कूर्स के बारे में बहेर सेंग फांदे वेसल कूर्स इसी कारण से काम ये होदिस लोग दे परीने के फांदे काम ये होदिस लोग वादा दिया है एक जो जस आ रही देख भाई आज रही देख भाई या गारी एक दम से कट गे बांते कट के छित्रा भी गया केलेदी वेक के बात है केलेदी वेक के बात है शफिर कॉंट्रोल छुट गया हाथ से एन रेट अन बिस एक बिस को जाकर के धक्का मार दिया वो बिस परसुनेस लेजन एक बंदराइब को ले जा रहा था ये विस के धक्का मानने से ये विस एक मस्त बे जाकर के धक्का भी लगाया है दोनों गारी ज्यादा उखर पुखर गए है ठित्रा गया है अन बिलास को कार किया गया कुछ लोग जो चोट खाए हैं उन्हें उठा करके स्पुत ऐशंद हिल्प को पहुचाए गई है तो लोग गारी उला करके चलाते हैं तो यही सब मुसीबत है भाईजी जब लोग बात नसुने ठीक से तब शुरी नाम अप्वेखदार कॉंसेंसिस विद आयव एफ शुरी नाम का रखेरिंग इंटरनाशनल मुनेटेर फॉंस आयव एफ से उसे अंदर्स्टेरिनिंग के लिए बात चीद करने जा रहा है शुरी नाम का रखेरिंग का हैस्टेर्ड प्लन यह हैस्टेर्ड प्लन यह सुरी नाम का है रखेरिंग मदद मांग रहा है आयव एफ से यह हैस्टेर्ड प्लन को सहाईता देने के लिए अंदर्स्टेर्ड करने के लिए प्यारे जन्ता, सुरी नाम के सरकार यहाशा भी रखते हैं कि आईमेफ सुरी नाम का हैस्टेल प्लान को अंदुस्टिण करेगा इसलिए भाचित हुआ है और कोशिस भी है कि आईमेफ सुरी नाम के हालात जानता है और सुरी नाम के रखेरिंग जो अपना हैस्टेल प्लान को तैयार की है उनको अंदुस्टिण करेगा ताकि सुरी नाम के रखेरिंग हमरा देश का एकोनोमी हमरा देश का समश्या जो बिगर गया है उन्हें सुधारे तो यह कारल से आईमेफ बहुत जल्ब बातित करेगा शुरी नाम के रखेरिंग से चलेगे भाई जी तो मिलियोई इस्पेक्ट्र जो लोग आक्षी से हैं मिलियोई इस्पेक्ट्र आक्षी से हैं अब आप देखिए कागजपत्र तैयार हो चुका है मिनिस्टर ओफर यूर का बस्खेक्टिंग टेकल कर चुका है बस्खेकिंगं पूर एट बतालिंग पान ओफर यूर निनिस्टर टेकल कर चुका है हलाकि प्रसंसी लैस भी होना चाहिए था लेकिन मिनिस्टर इस वक्ट इनको मदद करने के लिए बेगर प्रसंसी लैस के से ये टेकल कर दिया है ताकि मिलियर इस्पेक्टिंग का ओफर एट बताल हो जाए मिनिस्टर कहा कि हम टेकल कर चुकी था मिलियर इस्पेक्टिंग को अब काम चाहीं जाई रखे के लेकि देखो ये काम सुरू कर ले कि ना कर ले है अब देखो आ रहा है पास फकांसी फगवा आ रहा है रखेले डरता है कि कुफित देखंटिंग के जो मात रही खलन है कि अब ग्यारा बजे से पाथ बजे तक का आपको डांप नहीं आना चाहिए यानि लोगडों के बारे बात करते हैं ज़्यादा इंसान भी मैयत में और यहां वहां जा सकते लेकिन जब ये फगवा में आपास फकांसी ज़्यादा ज़्यादा लोग जमा हो करके उच्छो मनाएंगे नाच गाना करेंगे कूप फान करेंगे तो हो सकता है कि ये बस्मेटिंग और बढ़े जाएगा इसलिए लोग को हिसाब से करना चाहिए या फगवा बनाएंगे या पासफ़कांसी तो ये बस्मेटिंग ये मामला जो है ऐसे इस अधारन रूप में आप करियो ताके बस्मेटिंग जादा न होए वरना जो मक्षद से सरकार काम सुरूप किया है शाइज वो मक्षद गवड़ा सकेगा एक कनून जो हम लोग को या मिलेस्टर के होना चाहिए मिलेस्टर फान अर्मेट मिलेस्टर रिश्मा कुलदीव सिन बात ये है कि मिलिस्टर एक कनून तयार करवाना चाहता है असंबले में यह कनून वहाँ पहुच गया है श्रीफ आखेंड़ा पर आना चाहिए वेट सेक्ष्वेल मॉलेस्ट अप दे वेरक फ्लूर वेट सेक्ष्वेल मॉलेस्ट अप दे वेरक फ्लूर आपके जानट है भाईया ये छूच्छा जो हो रहा एक दफ्टरों में कभी कभी जादा होने लगता मौशी इसी कारण से कभी लड़की नराज हो जाती है कभी लड़का नराज हो गया मार्पिट होते हैं गुशा गुशा होते हैं ठेर चार्ज लोग करते हैं किसी का बजन छूना भी ना ही है अगर जब अजस्ति कोई ने कोई बढ़ दने लड़की के सरीर को छूड़े लगा जब अजस्ति चुमा उमा देने लगा तो आपको जानते हैं इसी कारण से एक कनून बनना चाहिए वो कहते हैं वेट सेक्स्वेल मॉलेस्ट अप दे वेड़क फ्लूर और मिनिस्टर रेश्मा कुल्डिव सिंग फा अर्मेच वेड़क लेखन हैच एवेव साकन वो कह रही है कि ये समस्या तो वहाँ इन दिन हो चुका है उन्हें अखेंद अपलना चाहिए और उन्हें बहांदर करना चाहिए क्योंकि ये मामला सेक्स्वेल मॉलेस्ट बहुत बढ़ते जा रहा है देश शुरिणा में बहुत गर्मल भाईया एक अरिस्टांट अंद्रो बेई के बालन सुनिये सेलन हैस रेश जैज पर बंद है एक बज़े के बात है जब वहाँ का हगवाकार से कहा कि वह त्वालत जाना चाहता है शिपाही दरवाजा खोला इस्प्यक्तिर फाप पुरी थी दरवाजा को खोल गिया त्वालत जाने के लिए खोलने के बाद इस्प्यक्तिर वह दरवाजा फिर बंद कर रहा है वही समय वही सेकंट में अंद्रो बेई भागने के कोशिश किया भाग रहा भाई जी अरिस्टांट रेंडे नाट टेसं देर मारी सिलाट के मारी उखड़ गया वाख तामन बे गया वहाँ एक सिपाहिं को पकरना चाहा लकिसिपाहिं भंज सेगेगा और ये गुट के निकल गया अरिस्टां ट्राप्टे दार्मे जे दुबल गलाजन दूर वाग तापट दुबल गलाजन दूर मारी स्पराग से फूटके जबल गलाजन दूर गिंग अंगेगलन बास निकर के दांप पूंज गया बागा आब उसका पीचासी पाई किया भया जी थोड़े बेल में आंद्रो बेई का गिरिफतारी हो गया क्योंकि पता चला कि उसका सरीर ये आइना फोड़ने किसे उनका हाथ कट कर गया है इसलिए आंद्रो को मेजी से बहांदर के लिए लोग ने डाक्टर के पास भी ले गया है उसके बाद फिर ला करके और जेल में बंद किया गया है फिर बज्जात लोंदा फोर फार के भी रोक्याइदा फैना भाग रहा था लेकि सिपाही उने फिर गिरिफ्तार के लिया है जब एरोपा में ने जलांत में तमान जगहां पर अस्तरा जनेका के बारे में शक पैदा होने लगा कि उसे इनसान के सरी से खून बचता है बीमारी और होता है वगएरा कि इतने जिहांत हो गया जब एरोपा में जगहां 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 जग अपना बिर्खर्ष को अस्तरा जनेका के दुआरा फाक्षिनेर करवाने के लिए क्योंकि वह उन्हें उन्हें सुक करने के बाद यही बात कहा कि अस्तरा जनेका फाक्षिनेर में कोई बुराई नहीं है कोई खत्रा नहीं है जैसे दुनिया में यहां वहां पर अईलान हुआ यह ऐसे नहीं है इसी कारण से आप लोगों को चाहिए यह आस्तरा जन्य का ले रेने के लिए यह पहला परते जो आया है उसी में कोशिश करके आप यह फ्रक्षिनेर करवा लो नजाने दूसरा कब आएगा और कब आपके मौका मिलेगा तो यह जरूरी भाईजे वेहा ओ बलेफ्स ओफार स्टन्पेंट ओफर आस्तरा जन्य का फ्रक्षिन बले इसमें कोई खत्रा नहीं है और कोई बुराई नहीं है और इसी कारण से सरमक्का के जो पुराना असाब लेगे तो रवी मलहू जी अपने पत्री के साथ कोफित नहीं खत्रीन फ्रक्षिने करवाया है और लोगों से सरमक्का के जन्ताओं को कह रहा है कि आप लोग जाकर के समय बनाकर के यह फ्रक्षिने करवा लो इसी में आप लोग का फैर्य खैट रहेगा और इसी में आप लोग के अंदर में विश्वास होकर के कोई बिमारी आपको नहीं मिलेगा रॉमी मलहू और इनके पत्नी यह दोनों फ्रक्षिने करवा चुके हैं और सरमक्का के जन्ताओं के कहा है कि आप लोग शमय बना करके बारी बारी जाकर के फ्रक्षिने करा लो आप यह लोग के फाइदा के लिए है एक आजमी को भाईया पाज महिना के सजा रेख्टर ने सुनाया है मुर्गी चोड़ी कटे हुए पकड़ा गया था शाइफ मांजर फर और देउट प्रट स्टेइवन फान केपन प्यारे जमता एक इंसान जो मुर्गी चोड़ी किया है मुर्गी चोड़ी करने के लिए उन्हे पाज महिना के जिल दिया गया है देमांस्टाल दॉक्षिन एंड केपन समझेंगा और ये आदमी ये चोड़ी करते हुए इनकी घर में इनकी घर यानि ये मुर्गी ये दुक्षा जा करके पुरीच्छी बस्लाख मिलिया है इन्हे पाज महिना के सिजा मिला है अब आप जनता है अब आप खुद ये सवाल करते रहते हैं कि जो लोग देस्वा के लुटले है देस के पाईसा जार बहार के ले गए रहे हैं उन लोगों के लिए कितना सजा होगा जब एक इंसान मुर्गी चोरी करता है उन्हें पाँच महिना के सजा अब जो देस के लुटले हैं उन्हें कितना सजा होना चाहिए प्यारे जनता आप जानते हैं कि अभी कुछ दिन पहले जांदरैई पर एक हवाई जहाज जो मिड अत्लांसी रूटर एरोपा को उरान करने वाला था कुछ लोग जाकर के उसी लाइन फ्लिक के कुकरों में क्रेकल राइंट में सेस्क किलोकों का इन जाकर के लुकवा दिया यारे कि वहाब से ने जनलान को ठीक रूप में पहुँच जाता इमामला में कुछ लोग दिया अत्तार हुआ G. Tindra Prasad A. L. Glenn A. Fritz Clifford M. Virgil S. Miguel M. Marshall D. Melvin D. Ra Romano D. Max A. Rhinol Day Marciano Pay Digo Way ये सब सेफ मार्ट को स्चेप किलोकराम को का इन इन दकैकन रॉम्ट पाद लेंफ लिख्टर वहाँ जाकर के लुकवाया था बाकि वो ने जनलान को जाते वहाँ पर भिकता और वहाँ पसे पैसा आता और ये लोग धन्ना सेफ हो जाती यहाँ अज़ वकात ने रेक्टर मौरीद डैला से गुजारिस की गलेन एल ये जी तिंद्र को फर लूप पक छोड़ देने के लिए रेक्टर ने कहा ठेगा ठेगा कोई के छोड़ नहीं छोड़ा जाएगा क्योंकि सब लोग के नाम पर इत्राज है सब लोग जो बिल करके ये छे किलो कराम को कहीं एक्सपोर्ट तेर करने वाला था सेफ अपरिल को ये मुकद्मा आगे बढ़ेगा एक दुख के समचार काकी हमारा देश में एक समचिया जो शुरुआत हुआ है हम लोग को देश के अंदर में जनता के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इंफर्माट्शी हम लोग को देना चाहिए सरकार को देना चाहिए मेडिया को देना चाहिए और पुलिट्सी मस्खापलगदीन्स्ट ये सब लोग को ये जनता को और फोर लिखतें देना चाहिए कि मुसीवत के समय वो लोग को क्या करना चाहिए विकेंट में भाई जे शुरी लाम के तमाम लोग शुरी लाम ने विकेंट में दो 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 अलग अलग के घटना हुआ दो आदमी अलग अलग जगे पर आत्मा हक्या की है शिपाही करफोर से पता चला ये सेलफ मोर्थ एक आदमी स्खिद बानवैक में अपना वो उन्तामर में बद्दुख और चमोटी बान करके और घर में टंग गया यानि फासी रदाने से आत्मा हक्या करने से इनका मृत्य हो गई है शिपानवैक के बात है वहाँ पर एक इंसान ने आत्मा हक्या की है ये कल्ब के बात है हमारे भाईया जे ये आत्मा हक्या ने जो आदमी जटी है इसका कारण नसी पाही मुझे बता सका अने इनके परिबार के लगशे पता चला कि वजा किया कि आदमी ने आत्मा हत्या की है स्कीदबान व्यख अपने घर के कमरा में सिपाही के रपोर से भी पता चला कि पुमूदा व्यख में एक दूसरा आदमी उनके पत्नी से ज्ञ़रा हुआ एक रजिब्ध से फ्रो बस वो आदमी ने वो भी जा करके टंग गया आत्मा हत्या कर दिया दोनो लाशे सिपाही ने बश्राफ में दे लिया है उपुमाद में इस्टेरी और बाद में उपुमाद में इस्टेरी परिवार के हवाले भी कट दिया है इस वक्त ये 24 गंटे के भीटर में दो इनसान अलग अलग जगहे पर अलग अलग कारण से ये दोनों ने आत्मा हत्या की है प्यारे भाईया क्या हम लोग इस सब बात सून करके एक कान में बात भुसर रहा है जुसरा में से निकल गया खतम बात नहीं दोस्तों ये समश्या को समाज में जन्ता के सामने जन्ता के लिए ये सब बात पहलाना चाहिए कि मुशीवत में इनसान को क्या करना चाहिए मुशीवत में इनसान को सिर्व आत्मा हत्या वही अपलोसिक नहीं है प्यारे प्यारे जन्ता ये दुख के बात है ये बड़ी अफसूस के बात है कि दो जगहे पर अलग अलग जगहा पर अलग अलग घंटे में दो मनुस दो इनसान याने रसरी बान करके और ये दोनों टंग गए हैं आत्मा हत्या की है रापार दोनों परिवार को सोग सवेजना प्रश्टोत करते हैं अलग आदमी के बात सुनो सोमवर के रात्री को बोत्रो तुर्टू रुवेख में एक आदमी सबसे पहले कुछ लोग ने एक आदमी को जाकर के लूटा है चार लोग थे फिर चार लोग जाकर के एक आदमी को जाकर के मर ले है और वो कौन आदमी था इनी गुरुव में से एक का फ्रिंदेन एक्स फ्रिंदेन जो आदमी का एक्स फ्रिंदेन रहा उस आदमी को जाकर के मर ले है जोसे चार आदमी मोतर तुर तुरु वैक में एक आदमी पर हमला किया उनका माल नुचले है ना और वो आदमी का एक्ष फ्रिंदेन का एक फ्रिंद इसमें भी है इसी कारण से खवापन में थोवर और फिल्श व्रवापन और जा करके वो आदमी के उपर हमला कर ले बाब हमला कर ले बाब वजमिया का एक्स फरीन दिन ये लोग के साथ है और ये लोग के साथ मिल करके बोत्रतुरतुर वेक में उस पर हमला अदमी के किया उनका कुछ समान भी लूट लिया है तोई मुबिल टेलेफून और और कुछ-कुछ पैसा वैसा ना तब देखो की के गिरफ्तार होता है के के गिरफ्तार हुआ है अब सुनियो कैसे लोग ने किसी के कैसे लूट रहा देश के अंदर में दो डाकू ने फरलेंड एफराम जीखनवेक में डाम पर लकड़ी पलंगा धर करके ताकि गारी बगारा आये तो उनको रुकना पड़े बारीकाद लोग कहते हैं प्यारे भाईयो अचानक एक बुफई लकिंस बैस्तांट दी सुरी नाम बेबियस का एक शुनस गारी लेकर के वहाँ पहुँचा लेके डाम पर लकड़ी फकड़ी रखा है तो गारी रोक करके वह सब लंगा लंगा हटाने के गया तब लेक दो डाकू ने उनको पर तूट पड़ा दो डाकू ने तुरंट उनको पर तूट पड़ा उनकी जेव से अठारा सो अमेरिकान से डॉलर हाल्स केटिंग डीस वापन ये सब छीन करके और वहाँ से ये सब वहाँ से भाग निकला अब आप देखिये भाई जे कैसे कौन तरीका से चोर लोग ने इंसान को लूट दगा जान पर लकरी पलंगा धर दिया वह आगी पहुँचा बोल भाईया की कैसे मागे बढ़ी उत्रा उसको हताने के लिए बस उनको पर डाकू ने तूट पड़ा है आप लोग को ये सब बात जानना चाहिए कि लकरी पलंगा काहिद धरल है तुम्हें लूट ले के लिए इसलिए आप लोग इन तमाम चीज़ों से हुसिया रहना भाईजी तमाम चीज़ों से हुसिया रहना क्योंकि चोर सननाम के बिज़वानों से प्रोफेसर लोग से चलाख हो गया है बहुत तरीका के चोर आ गया देश पे भाई अनिक अनिक प्रकार के चोर सननाम में हर एक डिपलोम वाला चोर आ गया मोशी इसी कारण से बहुत पुर्शिक रही आप लोग एक आदमी के नाम है एस द्वाइट एस द्वाइट ये ख़देशी नेर्ड है ये जेल काट रहा है लेकिन इनकी कमरा के जो तक्या है तक्या जिस तक्या पर इस सोता है उसमें एनन तक्षटक प्यंसे इफख ग्राम गाजा मिला है फर दो फुर जो मिला अब भईया ड्वाइट एस फिर इनका पमोकत में चला एक तो जेल काट रहा है आज साल के सजा इजे काटना है लेकिन अब जब जेल में है तो तक्या में इनकी तक्या में भईया जे मिला है गाजा अब ये मुकद्मा ये भी चला एस दुआइट बोलो हमाद तक्या नहें हमसे पहले जो कैदी वहाँ पर सुथत रात तक्या पर उत्चल गई भई है वही के तक्या बपा तो जाइट वो गाजा खीचत रहा तो मवैस न कर पाई से सिपिये इसलिए रेक्ट दुन कन नान हूँ एस दुआइट को रिहाइट कर दिया ये इस मुकद्मा के लिए बाकि आठ साल तो उनको काटना चाहिए जेल में लेकि जब इस में ये गाजा के लिए दुई साल मिल जाएट तो आठ और दो साल तो दस साल लेकिन आठ साल के लिए उनको सजा काटना है वो काट रहा है ऐसे ऐसे करके मौशी हमारे सुरी नाम के जनता अन्खस्तोल आउटो इस खिस्टरन अन्खत्रोफन अब दे होकफान वॉलफ राम एन हीडियम स्ट्राथ पुलिची को तार गया है कि जो गारी आपनों खोज रहे है वो गारी यहां खड़ा है प्यारे जनता और हैट खाट अमन तक्सी आउटो मेट खेव स्टेकर्स बना डेल्ड आर्खिट किया था लेकिन अब यहें यह गारी मिल चुका है बड़ी तमासा बात बहुत तमासा बहुत तमासा आपकी बचाईदा यह धान के बारे में धान के बारे में निकेरमान लोग चाते हैं कि मिलिस्टर धान के प्रेश वपाल करें मिलिस्टर बोले हम धान के प्रेश ना वपाल करी है रखेर एक धान के प्रेश ना वपाल करे है रखेर एक खली मेलग प्रेश दूद के प्रेश वपाल करता है और कोई ऐसा प्रेश नहीं और कोपस जो निकेरी में है लगबग पचीस तीस साल से यह लोग खुद प्रेश बपाल करता है और धान खरीदते हैं और मिलेस्टर ने कहा कि मावला जो है प्रेश के बारे में तो वह अब को उपस को बपाल करना चाहिए अब को उपस ने थ्वेई होंड़ सेफ हं तक बपाल कर चुका है RMC के अग्वा कालों फोल्डर्स और मॉंटनूस मासकर्स इनों को दान मिला है प्यारे भायों यह NCD प्रोग्रामा का अग्वा कालों यह MMC यानि स्टिटिंग अल मुंगरा मेजी सेंटरिम को फोल्डर्स और मॉंटनूस मासकर्स जाकर के दान दिया है यह वहाँ जरूरी था इसलिए यह दान लोग जाकर के दिया है और आँ तो आप जानत है भाई यह हम लोगा IMF के बाद सुन करके दरने लगा हूँ सेलो का फोर्च इतना रोन आउट होखाड करता कि सरनाम के रखेरिंग अगर IMF से काम करेगा तो वो स्ट्राथ आक्षी करेगा नजाने उसके पीशे इंसान है कि ना है लेकि वो स्ट्राथ आक्षी करेगा विल्स्टन ने अब अतार सिंग क्या कहता है जंदर IMF खानम नौगगी पर जाकन विल्स्टन ने कहा विल्स्टन बोलकी जब स्ट्राथ के रखेरिंग आईमएफ के साथ काम न करेगा तो हम लोग और गरहा में गिर जाएंगे और गरहा में गिर जाएंगे यह अभी सेर करता है कि कम से कम IMF के साथ कारुवार करना चाहिए कुछ नई धंसे कुछ नई तरीका से जिससे सुरिनान को कोई बरबादी न हो एक औरग है या चाली साल के बिटिया अपने माई मैया सस्तक यार के है यह बिटिया मौसी सनी टर्मार्ट के तेरा तारीख ला तुरका पुलिसी के रपोर्ट से पता चला है बोतल फोर करके मैया के साल पर मार्दिया मैया के साल पर मार्दी स्बोतल से मौसी एर इस तगवोर्द वेसलिंग होगा तुस्ट मुदर और दोक्तर नाजाट फेई दोरहार मुदर वास आर्खिस प्रोकन और फेट लॉस बांदख लेफ अंदाट चलाई बोले तू छुचु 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 राध दी नहीं वहाँ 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 इस अजबी के साथ वह भरूआ तु कहा करण़ है बस बिठीया के लगर विश्टा लेइस बोतल बीरी के फोरीज बपा मैया के सार पर मारीज जो मैया के सार पर मार चुका बस गटाईया के मुलं तो गटाई काज ने बुढ़िया दे 60-jarige व्रो फिर हीरदोर अप दे फ्लूर वाना दे दोख्तर ने स्टिक वान दे कपट बीरफलेश अपराप्ट अपराप्टे थे ते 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 हाल्स वान हार मुदर हील्ब लेकिन मैया ने अपना कृस्ट को येसस के या परातना कर के काका और मारी से धका तो लड़की चचचच गया और वो बकाया खीचा ठीचा निकल गया वहां से भगा तो ये शिपाही के बाद शिपाही भी इसमें आया है जग कपल तो भी फ्लेस वेट इन बसलाख दोवन फेई वेट ना ओफर लेख मेट उपमाल मी जस्टेरी इन पर सेक्रे खस्टाव अईसन विटिया को बंद करना ही चाहिए अज़ा मैया कुछ बोले तो मैया के गटाई काटना चाहा मूरी तो फोरी बोतल से अनेक अनेक परकार के चीज़ भईया देश में न जाने केकर नजल लगे काकी न जाने केकर नजल लगे इतना सुघर देश लहाँ सब चौपट हो गई इस बाप सब चौपट हो गई इस है कि घर के लडकन भी बिगष गया है ये बिटिया माई एतनी इज़त से बिटिया से बात करी इस है कि कहा तो चुछवाते है तो ओकर मूर फोर दिया बोतल से अब हम आप से कुछ बोल नहीं पाएगे भाई जी, ये दुख के बात है काका, ये बड़ी अफसोस के बात है, बहुत अफसोस के बात है, प्यारे जंटा, आप तो जानत है कि हम लोग को नेखना ड्विंटक मार्त को फगवा है, फगवा आप इस तरीका से मनाईए, ये जो कौफिद नेखन की प्रोटकॉल, उसी तरीका से आपको ये उच्छाव में भाग लेना चाहिए, कोई गल्ट मत काम करना, जिससे सरकार आपके आप क्या समशिया को रोक दें, अगर आप लोग को फरक लेने के जरूरी है तो वो भी माग लेना, ताकि आप लोग मैयूस नहों, क्योंकि हर एक उच्छा को हम लोग कुछ नकुछ करना चाहिए, हमारा उच्छा है, हम कैसे छोड़ दे की नहीं बनाए जाएगा, क्यों? उसको चाहे जो तरीका से, अगर प्रोटकॉल कोफिद के बना तो उसके कारण से, वही कारण से, ये उच्छा को मनाईए, आइसे मत करना, कि बस मेर्टेंग उच्छादा हो जाए, कोशिस करियो, काईदा कनों से करियो, इज़त से करियो, ताकि सरकार अंगुलियां नट उठा पाए, इंसान को उपर, समाज को उपर, हमारे देश के तमाम जनता हम लोग के तरब से कोशिश है देश में शांती लाने के लिए देश में विश्वास लाने के लिए देश में अपताई लाने के लिए हमारे कौम के बीच में एक टाई के बड़ी जरूरी है इना सिरिफ हम लोग को राज पार्च के लिए नहीं हम लोग के अपनी समाज के काम के लिए हम लोग के अंदर में एक टाई के जरूरी है आज आप देखिए जो हम लोग इस देश में रहते हैं हम लोग के माबाद यही पाइदा हुआ, हम लोग के आजा आजे दादा दादी भारत से आए थे, यही देश में रह गया है, हमारे आजा आजी ने बहुत से कठें से जिन्दगी बसर किये शुरी नाम में, क्योंकि अरकाथी रोग ने उन्हें बाऊव से सताया तो जाने कि जो सलाफर नई था डेश में तो जो हमारा हिंदुस्तानी भारत से आया उन्हें कहते हैं अन्फरकप्त फौरूम फान सलाफर ने वो भी गुलामी की है वो तो आप जानते हैं कि कितना कितना लोग को गोली मार मार करके ये लोग ने हत्या की है सब्रो जहां जुलन में, अलियांस में, जर्रोप में, मारिय बिरुख में कही साथ लोग को, कही दस लोग को, कही आठ लोग को, कही सोना लोग को ऐसे करके केतने लोग को हत्या कर ले हैं गोली मार दिया है ना तो हम लोग वो मुसीबत काट हमारे दादा दादी आजा आजी वो मुसीबत काट करके और जो हम लोग आज इस देश में उनके बड़ालग से राज करते हैं तो हम लोगों को या भी करना चाहिए उन्हें कई भूलना नहीं चाहिए इसलिए जून के पास तारीख हमारा इमिखराची दख जो है यो भारत से आये थे 64 फिरंसेस तक इस खेई पनाया है शुरी नाम में 24 हज़ार कितना लोग तो अजानत है और कितने लोग वापिस चला गया और कितने लोग यहां रह गया शुरी नाम में इन तीनों का अगवाकार थे जैसे यहां फाक बोस ले इज़र राश हम लोग कहते हैं लेकि ये लोग ने और और मुशीवत ये लोग के आप जानत है एक था मथुरा एक था राम जानी और एक था जुमपा राश गुरू तो जानत है कि मथुरा को गोली मार करके हत्या कर दिया लोग ने कुलोनियाल देखर लोग वो फर्नांडेस था उन दिनों में खुपनेर और वही के जलिए कनोट रहा कनोट एगो लाईजर ये लोग के जलिए मठरा को गोली मार दिया गया क्योंकि वो हग के लिए लड़ रहा था आप तो जानत है कि बाद में उनका हड़िया सिर्फ मिला आप जानत है कि रामजानी को छे मर्ट बाद गिरफतारी किया गया ललकार ललकार करके उनको गिरफतारी किया गया क्योंकि वो मजदूरों के लिए लड़ रहा था फस्टस त्रेजिस लोग के ते वही हाल था जूंपाराज गुरू के सनना इसो नेख़ती त्वेई से नेख़ती जैस्ती हमारे भारती लोग ने इस देश में रहा बहुत से बहुत से गुलामी की मारी बिरुख में तो आप जानते हैं कितने लोग को जैस्टस बेइफर के साथ साथ जैस्टस बेइफर के तो कतल हुआ लेकिं गोली बार दिया बेकसूर लोग को जो अपने तंखा के लिए आक्शी करहे थे तो जनता कींस फरसेस्ट राइडर्स का मौनिमेंट जो उनके पास तारीख बाबा माई प्लैंग पर उसका देश का सरकार अंधिल करेगा मैं अभी साब को बटा रहा हूं हम लोग को अपना वुजरुख जो लोगत नहीं मेहनत करने के बाद आज हम हिंदुस्तानियों इस देश में हम लोगत बोल बाला है तो हम लोग उन लोगों को भूलना नहीं चाहिए वो लोग जो हम लोग के बाप माई दादा आजा आजी के लिए कुर्बारी दिये है इसे लिए ज़स्टेक्टे हिंदुस्तान से भी खराच सी ये कारवाई अपने उपर लिया है अपने सरी दोस्तों के साथ ये एक अलख में चीज है याद खना हम लोग शूरी नाम भर के जनता को चाहिए इस मामला को अंदुस्तों करने के लिए लगा लिए स्टेक्टे हिंदुस्तान से भी खराच सी जहां पर हम खड़ा है हमारा बुस्तिर खड़ा है लेकिन हम लोग को इन बहाजरी को सामने रख करके इनको इज़त करना है भाई बहिनों ऐलान सुनते रहना क्योंकि हम लोग इस देश में रहेंगे इस देश के अंदर में एक टाई चाहते हैं इस देश के अंदर में हम विस्वास चाहते हैं इस देश के अंदर में जो बिगड़ी ही हालात है हम लोग को चाहिए बिल करके उन्हें सुधारने के लिए यही एक मौका है एक बाद में साइस हम लोग को मौका नहीं भीएगा बाई बहिनों हमारा सलाम कबूल कीजे आम कबूल कीजे